आज हम बना रहे हैं one recipe meal और इसमें हम बरतन भी कम इस्तमाल करते हैं तो obviously कम टाइम लगता है किचन को समेटने में तो चलिए रुची जी बनाते हैं एक और ऐसी ही डिश जिसका नाम है vegetable lazania जी वैसे तो एक इटालियन डिश है लेकिन इसको हमने थोड़ा सा इंडियनाइज क बहुकली पीली शिमलमीज बारी कटी हुई बारी कटी हुई हरी शिमल tangled बारी कटा हुए प्याज बारी कटी हुई लाल शिमलमीज scholarship तो हमने तीनों तरह की bell peppers use कर लिए यहाँ पे। और हमारे पास है यहाँ पर garlic होल गारलिक रखा है हमने क्योंकि हम इसे finely इसे finelyasไป करें पाउडर, मॉस्रेला चीज, कद्दूकस की हुई, मारे पास है यहाँ पर ग्रेट पामिजान चीज, नमक, जो हम यूज करेंगे स्वाद अनुसार और लासानिया शीट, तो चलिए बनाना चुरू करें से, इसके लिए मैं चाहिए एक पैन, और इसमें मैं डाल देता हूं, ओलिव ओल, गरीब दो चम्मच, अब हम इसमें यह लसुन डाल देते हैं, लाइन मैं, प्रीज, सॉटे कर दीजे थोड़ा सा, अब इसमें डाल देते हैं सबजियां, लाल चिम्ला मिर्च, तरीब चाहर चम्मच, एक प्याज, बारी कटीवी, हरी शिम्ला मिर्च, चाहर चम्मच, चाहर चम्मच यह पीली शिम्ला मिर्च, ब्रॉकली, जुकिनी, चाहर चम्मच, डालेंगे इसमें, टमाटर, यह भी इतना ही है, तो अलमोस्त सारी वजेटेबल्स की इकवल कॉंटिटी अमने इसमें डाल दी है, और अब इसमें डाल देते हैं नमक, तो कि हम इन सबजियों को गलाना है, हाँ, स्वाद अनुसार, अब इसमें डाल देते हैं सर्फेज मिर्च का पाउडर, जब तक आप इसे पका रही हैं, आप प्लीज में डिश पास कर दीजी, इसको या तो आप बटर से लाइन कर सकते हैं, लेकिन मैं आप इसको अपाम इसे इस तरह से लाइन कर लेंगे ताकि बात में जब लाजान में निकालना हो तो स्टिक लिए केल को अधियां अब उब हम इसको बज़ी सी क्रुची रखेंगे, प्रियां वह हम इसको बज़ी करेंगे, तो तब यह बादो इसको साथी कर रहा है, ज़शा थोड़ हमारे पास है यहां पर वाइट सॉस वाइट सॉस काफी मात्रा में डालेंगे ते हम ने डाल दिये इसके ओपर डालेंगे हम श्रेड़िट स्पिनिच पिर से हमोग्रूबन के लिए बहुत अच्छा है ओके जो हमारे ब्लेट को बढ़ाता है तो आपके हर में ऐसे कुछ चाट लगा हुआ है कि किस किस चीज के लिए अच्छी है मतब काफी इंट्रेस्टिंग है यह आपको इसके इंसान को इतनी जानकारी होनी तो देखिए यह सब्जियां भी इसमें डाल देते हैं इस तरह से अब इसके ओपर हम फिर से लाजान शीर जालेंगे यह तो बहुत ही इंट्रेस्टिंग रेसिपी है शेफ बिल्कुल इंट्रेस्टिंग भी है और साथी साथ आसान भी है और टेस्टी भी बहुत है और साथी साथ निट्रिशिस भी है जी यह हमने इसके ओपर वाइट सॉस डालती है चीज ओल्ड एज के लोग भी अब डालें हैं कि अ को वणके डालनी करते हैं और ड्यावार कि अफ़े कि अविप बडिजुडिटीो nouveau वा डिमाल जैन आ और टाल डालें हैं तो नहीं है तरहिए सोब अब हम इसे 200 degree Celsius पर preheat आवन में करीब 25 मिट तक लग देंगे जब यह उपर से इसमें कलर आ जाएगा और शीट पख जाएगी तब हम इसे सर्फ कर सकते हैं जले मैं इसे आवन में रख देता हूं चेफ बीस मिनट हो चुके हैं आये देखिए आपकी रेडी हो गई है कि नहीं बिल्कुल मेरा भी बहुत मन कर रहा है कि मैं उसे निकाल के देखूं कि वह पग्या है कि नहीं आप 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 अप अप ओव वाव व्ट आप माउथ वाट वाट निए शेफ अच्छा लग रहा है अच्छा लग रहा है इसको हम यहाँ पर वापस तरह देते हैं तो तयार है हमारे पास यह वेचेबल लजान तो उमीद है रुची जी कि आपको यह रेस्पी पसंद आई बहुत जाद है और आप यह जाके एक बार तो जरूर अटलीस ट्राय करेंगे थैंक्यू रुची जी कि आप हमारे शोव पर आई और इतने स्वाधिश्ट हमें चीले बना के दिखाए आम शोर कि जितने भी हमारे व्योस हैं उन सबको इससे बहुत जादा फायदा मिलेगा ठीके थैंक्स अलोट वजेटेबल लजानिया बनाने के लिए आपको चाहिए जैतून का तेल दो बड़े चम्मच, कटा लैसुन एक बड़ा चम्मच, लाल पीली हरी शिमला मिल्च तीन कटोरी, कटा प्याज एक कटोरी, कटी ब्रॉकली एक कटोरी, कटी जुकिनी एक कटोरी, कटा टमाटर एक कटोरी नमक स्वादानुसार पिसी सफेद मिर्च आदा चोटा चमच लजानिया शीट छे वाइट सॉस एक कटोरी मौजरेला चीज दो बड़े चमच पामेजान चीज दो बड़े चमच कटा पालक दो बड़े चमच अब इसे बनाने की विधी नोट करें एक कढ़ाई में त सभी सबजियों की एक लेयर बनाएं इसी तरह की और दो लेयर बनाएं ऊपर से मौजरेला और पामेजान चीज डालें 200 डिग्री सेल्सियस पर 25 मिनट तक बेक करें तयार है वेजेटेबल अजानिया